रेल पोस्ट एक्सप्रेस कार्गो सेवा शुरू होने जा रही है और इसके बारे में और ज़्यादा जानकारी देने के लिए हमारे साथ दिल्ली डिवीजन के DRM हैं डिम्पी गर्ग जी। आइए उनसे बात करते हैं। डिम्पी जी, अगर हम इस सेवा की बात करें, क्या ऐसा पहली दफ़ा हो रहा है?
जी, ये पहला इनिशिएटिव है, ये कंबाइंड इनिशिएटिव है भारतीय रेल का और भारत पोस्ट का, जो दोनों लोग मिल के ये सेवा प्रोवाइड कर रहे हैं। इसमें फर्स्ट माइल और लास्ट माइल जो कनेक्टिविटी है वो पोस्टल सर्विस पोस्टल डिपार्टमेंट द्वारा दी जाएगी और जो बीच की सेवा है वो रेल देगी।
तो सर, पहली दफ़ा ये हो रहा है, तीन तीन रेलगाड़ियाँ या मालगाड़ियाँ जगह जगह से लॉन्च की जा रही हैं। इस सेवा में और जो पोस्टल की दूसरी सेवा होती है उसमें क्या फ़र्क है?
देखिए, ये एक यूनिक सेवा है, फर्स्ट टाइम कंट्री में हो रही है। तीन जगह से आज साइमल्टेनियसली ये ट्रेन फ्लैग ऑफ करी जा रही है। इसमें देखिए एडवांटेज ये है कि रेल के पास पहले लोगों को आना पड़ता था, कस्टमर को यहाँ पे आके अपना जो भी पार्सल भेजना है उसको भेजना पड़ता, ला के बुक करना पड़ता था, तो हम यहाँ से लेके जाते थे। तो फर्स्ट माइल और लास्ट माइल का अभाव था। बट अब पोस्टल सर्विस के, पोस्टल डिपार्टमेंट के साथ हमने जो टाई अप किया है उसके तहत फर्स्ट माइल और लास्ट माइल, जो कई बार कस्टमर्स ऐसे होते हैं चाहते हैं कि भाई जहाँ पे है उनका वहाँ से सामान पिकअप कर लिया जाए और एक स्पेसिफिक डेस्टिनेशन पे दे दिया जाए, तो वो सर्विस अब पोस्टल डिपार्टमेंट हम लोग को प्रोवाइड करेगा। तो इससे एक कंप्लीट सर्विस एक तरह से दी जाएगी एंड टू एंड।
सर, एक बार में कितना जो है माल भेजा जा सकता है, कितने पोस्टल भेजे जा सकते हैं एक ट्रेन के अंदर अगर हम देखें, या ये कह सकते हैं कि कोई व्यक्ति अगर कितने वजन का मैक्सिमम भेज सकता है?
देखिए, मैक्सिमम की तो कोई लीमा सीमा नहीं रखी गई है। 35 किलो एंड अबव के जो भी पार्सल हैं वो भेजे जा सकते हैं। हमारे पास अभी स्टार्ट विद करने के लिए हम लोग ने 15 वीपी से हम लोग चालू कर रहे हैं, बट अगर डिमांड ज़्यादा होगी तो उसको बढ़ाया जा सकता है। तो डिमांड डिमांड के ऊपर डिपेंडेंट है।
सर, अगर कंज्यूमर की बात करें तो उसको क्या जो आम पोस्टल सर्विसेज होती हैं, जो हम कह सकते हैं हवाई जहाज़ के ज़रिए जाते हैं या और भी दूसरी सेवाएं हैं, उनके मुकाबले Railway की सर, सेवा जो ये होगी पोस्टल और Railway का जो आपस में टाई अप है, वो क्या सस्ती है या महंगी है?
देखिए, एक बड़ा कॉस्ट इफेक्टिव सोल्यूशन है ये। इसमें रेल का जो बल्क का मूवमेंट है वो भी कैप्चर हो रहा है और जो लास्ट और फर्स्ट माइल कनेक्टिविटी है वो भी कैप्चर हो रही है। तो एक अनूठा प्रोडक्ट है जिसमें कि कॉस्ट इफेक्टिव रहेगा, टाइम टेबल ट्रेन हैं, सो समय से चलेंगी और समय से पहुंचेंगी गंतव्य स्थान पर। इंश्योरेंस भी प्रोवाइड कर रहा है पोस्टल डिपार्टमेंट इसमें, और आपको ट्रैकिंग सिस्टम भी प्रोवाइड कर रहा है। तो at any point of time आपको ये पता चल सकता है कि आपका पार्सल कहाँ पे है इस समय।
सर, दिल्ली से जो ट्रेन जा रही है वो कहाँ के लिए है और क्या बीच के डेस्टिनेशन जो है वहाँ के लिए भी पोस्टल सेवा रहेगी?
ये ट्रेन हमारी हावड़ा जाएगी और बीच में जो इसके एन रूट स्टॉपेजेस होंगे वहाँ पे भी हम इसको पे लोड करा सकते हैं पार्सल्स को।
तो यहाँ पर हम कह सकते हैं एक ऐसी सेवा जिसमें इंश्योरेंस भी रहेगा, आप ऑनलाइन बुकिंग भी करा सकते हैं, 35 किलो या इससे ज़्यादा का जो सामान है उसको भेजने में आसानी रहेगी, ये कहा जा सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल, इंश्योरेंस भी है, आपका ट्रैकिंग सिस्टम भी है, सो कस्टमर को हमेशा पता रहेगा कि कहाँ पे उसका पार्सल है इस समय।
आपका ढेर सारा धन्यवाद NewsStation से बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
तो यहाँ पर आप समझिए, ये अनूठी सेवा है, ट्रेन सज कर खड़ी हुई है, फूलों से इसको सजाया गया है। और आने वाले दिनों की अगर हम बात करें तो आने वाले दिनों में इस तरीके की तमाम ट्रेनें चलेंगी। पहली दफ़ा तीन ट्रेनें चलाई जा रही हैं देश के अलग-अलग हिस्सों से। कैमरामैन हीरा मंडल के साथ सिद्धार्थ, NewsStation, दिल्ली।